लगातार तीन कोरियन मूवीज देख चुका हूं इस तलाश में कि यार ये वाली मूवी अच्छी लगेगी, इस मूवी की कहानी अच्छी होगी, लेकिन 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 खैर आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले मिशन क्रॉस मूवी के बारे में। ये कोरियन मूवी है, ऑब्वियसली कोरियन मूवीज के बारे में मैंने स्टार्टिंग में बता ही दिया है। और इसको नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया। आजकल तो हर कोरियन सीरीज मूवी जो है नेटफ्लिक्स पर ही देखने को मिल रही है। लगता है नेटफ्लिक्स वालों ने ठेका उठा रखा है कोरियन का। तो अब इसकी जो लेंथ है वो एक घंटे पैंतालीस मिनट के पास आसपास रखी गई है। इतना सुनकर भाग मत जाना यार, कहीं सोचो कि यार अब पता चल गया यहीं देखते हैं जाके, इसकी बकवास नहीं सुनते। मतलब देख जाना यार, इतनी मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में, कंटेंट कंटेंट क्या मतलब इसके बारे में लिखने में भीख मांगनी पड़ रही है यार व्यूज के लिए। तो अब बात कर लेते हैं इस मूवी की कहानी हमें क्या देखने को मिलती है। तो एक कांग नाम का व्यक्ति है जो अपना पास्ट भुलाकर अपनी एक सिंपल सी लाइफ जीने की कोशिश कर रहा है अपनी वाइफ के साथ, जो एक तरीके से घर का सारा काम करता है। यानी कांग जो है वो एक हाउसमेट का काम करता है। हालांकि मुझे हाउस वाइफ कहना चाहिए था लेकिन कह नहीं सकता, क्योंकि आज की टाइम में फेमिनिज्म इतना ज्यादा हो गया है कि किसी महिला को कह दिया कि वो घर का काम करना चाहती है या उसको घर का काम करना चाहिए, इतने में वो ऑफेंड हो जाती है और फिर वो फेमिनिज्म का झंडा उठा लेती है। खैर कांग जो है वो हाउसमेट का काम करता है, बहुत शांति से रहता है, एकदम सीधा साधा, एकदम शरीफ सा बन के रह रहा है, शान सा बन के रह रहा है। उसकी वाइफ जो है वो पुलिस ऑफिसर है, वो अपने जॉब का काम संभालती है, लेकिन उसका पास्ट जो है यानी कांग का जो पास्ट है उसका पीछा नहीं छोड़ता है। उसको एक दिन उसके साथ मतलब मिलता है कि वो एक सीक्रेट सर्विस फोर्स का हिस्सा था। अब उसको एक लेडी मिलती है कांग को, और ये सब चीजें जो है वो उसकी वाइफ देख लेती है कि कांग के साथ कोई एक लड़की, एक लेडी जो है वो उसके से मिल रही है। अब उसकी वाइफ को लगता है कि कांग और उसकी लेडी का आपस में कोई अफेयर है और वो ये सब चीजें जानना चाहती है, सच्चाई जानना चाहती है कि यार ये सब चीजें क्यों हो रही हैं, इसलिए वो उसका पीछा करती है। लेकिन जब ये सब चीजें उसको पता चलती है, यानी कांग की वाइफ को पता चलती है सच्चाई क्या है, तो मतलब उन दोनों को, कांग को और उसकी वाइफ को अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन के अंदर उन दोनों को फंसा देती है। तो वो कैसे उससे बाहर आ जाती हैं, आते हैं ये दोनों। और इसके अलावा कांग की वाइफ का क्या मतलब एक रिएक्शन होता है अपने हस्बैंड की सच्चाई जानने जानकर। तो ये सब चीजों के लिए तो आपको मूवी देखनी होगी। अब बात करते हैं कि मूवी में क्या ऐसा है जो इस मूवी को इंटरेस्टिंग बनाता है। तो बात करें कि देखो इसके अंदर लाइट Comedy एक चीजें रखी गई हैं, हल्की फुल्की Comedy रखी गई है। हस्बैंड वाइफ का एक आपको प्यार देखने को मिलेगा, हस्बैंड अपनी वाइफ का कैसे ध्यान रखता है, कैसे केयर करता है, हर चीज का इवन वो ध्यान रखता है। मुझे बहुत ज्यादा चीज वो पसंद आई कि हस्बैंड ने कहीं पर भी कोई कमी नहीं छोड़ी होती अपनी पत्नी की सेवा में। बहुत अच्छी चीज लगी मुझे। और इसमें कहीं पर भी वो ईगो वाली बात नहीं दिखाई कि यार मैं मर्द हूं, मैं ये काम क्यों करूंगा, मेरी ईगो कम हो जाएगी, वो सब चीजें नहीं है। और सेम उसकी वाइफ के लिए मैं बात बोलूंगा, कांग की वाइफ के लिए, कि ऐसा नहीं है कि वो पुलिस ऑफिसर है, वो पुलिस का काम यानी एक जॉब करके घर पे आती है तो उसके अंदर कोई एटीट्यूड होता है, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। वो एक कॉम्प्रोमाइज करते हुए अपनी लाइफ को अच्छे से जी रहे हैं, जो बहुत मुझे अच्छी लगी ये बातें। मतलब उनके ऊपर साथ में Comedy भी है तो वो भी इसको और ज्यादा इंटरेस्ट बना देती है। बाकी अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो हाँ डेफिनेटली सबने अच्छा काम किया है। और इसके अलावा जो एक आप देखेंगे कांग की वाइफ को जब उसकी सच्चाई के बारे में पता चलता है, सीक्रेट एजेंट होता है, उसकी जब सच्चाई पता चलती है, वो सीन मुझे काफी बढ़िया लगा। इसके अलावा एक जो चीज मैं भूल गया कि कांग की वाइफ को जब तक पता नहीं चलता है उसके सीक्रेट एजेंट होने का, तब तक वो एक अफेयर मान के उनका पीछा कर रही होती है। तो उसके मन में ऐसा ख्याल आता है कि यार उसका एक भोला भाला पति, सीधा साधा पति, वो ऐसे कैसे कर सकता है उसके साथ। वो जो वो जब चीजें सोच रही होती है ना, वो सीन भी काफी बढ़िया है। वो चीज मैं नहीं बता सकता क्योंकि स्पॉइलर आ जाएगा और मैं नहीं चाहता कि आपका वो सीन आपका खराब हो, वो इंटरेस्ट आपका खराब हो। अगर वो चीजें जाननी है तो ऑब्वियसली मूवी तो देखनी ही पड़ेगी ना। तो ये हो गई इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें। अब कमियों के बारे में बात कर लेते हैं। देखो मूवी का स्टार्टिंग जो है वो काफी बढ़िया है, लेकिन इसका सेकंड हाफ जो है वो बहुत ज्यादा निराश करता है। जितना इंटरेस्ट हमारा फर्स्ट हाफ में बना था उतना आप सेकंड हाफ में नहीं बनता है। और एक जो चीज मैंने जो सोची थी या ऑडियंस भी एक्सेप्ट करती है कि यार हमने सोचा कि यार ये सीक्रेट एजेंट है, सीक्रेट फोर्स का एजेंट है तो खूंखार होगा, काफी ज्यादा सीरियस होगा, बहुत बढ़िया एक एजेंट होगा, बहुत बढ़िया फाइटिंग करेगा, लेकिन नहीं, वो सब चीजें नहीं होती हैं यार। मैं तो ये कहूंगा कि इवन जो कांग की वाइफ है वो काफी ज्यादा बढ़िया एजेंट है या फिर वो पुलिस ऑफिसर है, उससे बढ़िया काम करके उसने दिखाया है। वो मतलब जब चीजें आप देखोगे मूवी में लास्ट में वो सब चीजें आती हैं, वो आपको ज्यादा इंप्रेस करती हैं। तो ये एक जो चीज जो निराश करती है कि यार कांग को लेकर हमने एक उम्मीद जता ली थी कि यार इसको भी एक बढ़िया काम दिखाना चाहिए था। फाइटिंग सीक्वेंस या फिर गन फाइट इस मूवी में मतलब ना मात्र ही है ना, या फिर उनके ऊपर इतना फोकस नहीं किया गया है, वो इतने बढ़िया नहीं है। फाइटिंग सीक्वेंस तो यार एटलीस्ट अच्छे होने ही चाहिए थे, वो भी नहीं है। यार जो उम्मीदें हम करते हैं सेकेंड हाफ से, ये उन उम्मीदों पर बिल्कुल भी खरी नहीं उतरती है। हालांकि मूवी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसके अंदर कुछ सरप्राइज भी रखे गए हैं, लेकिन वो इतने कुछ खास नजर नहीं आते, वो इतना सरप्राइज भी हमको नहीं करते हैं। ओवरऑल अगर बात करें मूवी के बारे में तो आपको एक हल्की फुल्की Comedy देखनी है, एक हस्बैंड वाइफ का प्यार देखना है, एक एवरेज सी कहानी देखनी है, क्योंकि इसकी कहानी मैं ज्यादा बढ़िया नहीं कहूंगा, एक एवरेज सी कहानी है। और जो थोड़े बहुत फाइटिंग या फिर आप गन फाइट को थोड़ा सा मतलब झेल सकते हो, नॉर्मल से है, नॉर्मल से कम भी है, तो डेफिनेटली आप इस मूवी को देख सकते हो। मेरी तरफ से तो देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा six out of ten. Hindi dubbing काफी अच्छा है, नीट एंड क्लीन मूवी है, कोई भी वल्गर सीन नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।